आप सब लोगों को हाद जोड़कर नमस्कार और जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं S.L.P.S. परिवार के मैं उनको बहुत मिस कर रहा हूँ आमने सामने होते तो बात कुछ और होती पर लाइव में भी बात कुछ और ही होगी चिंता मत करो आप लोगों ने आज साबित कर दिया कि S.L.P.S. जो कहती है वो करके दिखाती है और जितने भी भाई भेन माता पिता समाल लोग हमें लाइव सुन रहे हैं देख रहे हैं उन सबको मेरा नमस्कार हाद जोड़कर नमस्कार और उनके माता पिता के चरणों में नमस्कार क्योंकि उन्होंने एक ऐसी कंबनी को जोइन किया है जहाँ पर सिरफ संसकार सिखाया जाते हैं अपर गदारी नहीं सिखावी जाती मकारी नहीं सिखावी जाती जाहें मानदारी जाती है और S-LPS में जो भी fighter काम करता है उसको मैं salute करता हूँ क्योंकों इमानदार है तो S-LPS में ठिकेगा और बेमान है तो बाहर चला जाएगा तो सभी लाकों लोग जो एक हजार वेन्यू पे बैठे हैं आप लोगों ने कमाल किया एक निया इतिहास लिखा सब लोग सोच रहे थे ये SLPS वाले महाउसब में बड़ा कूते फानते देखो भाई हमारे साथ तो हर साल चैलेंज आता है पिछली साल राम मंदिर इस साल करोना बाबा पिछली साल नोन अतारिक राम मंदिर का फैसला है था धारह 144 लगती तो कहां से फंक्षन होता पर फिर हमारा जो बाबा बैठा है ना उससे बड़ी तागत कोई नहीं है वो बाबा डमरू वजाता है और खेल हो जाता है बाबा डमरू वजाता है खेल हो जाता है आज भी ज इस सफर को खूब सूरत बनाने के लिए काम्याब बनाने के लिए 6 साल बेमिसाल तक लाने में में मेरा कोई बहुत बड़ा योगदान नहीं है दोस्तो मैंने तो सिरफ सपना देखा था कुछ लोगों के साथ काफिला जुड़ता गया आप जैसे अच्छे लोग साथ आते यह कितनी बार जीतोंगे भार भार जीत लेते हो और बार बार में नतमस्तक हो जाता हूँ छैसाल यहां तक पहुचने का जो सफर है इसमें बहुत सारे लोगों का यूगदान है आप सब का एक एक फरेशर का यूगदान है हर उस वेख्थी का यूगदान है जो S.L.P.S. को जानता है जो हमारे बारे में नेगेटीव बात करता है sisका भी यूगदान है हमारी कंपनी के operation director मिच्टर माम्चन जी को जो हमारे पीछे मजबूत इस्तम की तरह खड़े रहते हैं अनिल कुरी जी को जो market में जा जाके लोगों को train करते हैं और कंपनी के first ambassador मिच्टर माइपाल सिंग जी को जिनों ने इंडिया में नहीं वर्ल्ड रिकोर्ड बना इतने कम समय में इतनी achievement लेके शिव कुमार जी को रामविर जी को अनुच को अमित दूबे जी को बंडारी जी को कुनाल को मदनलाल जी को सारे ब्लैक डायमंड, ब्लू डायमंड, डायमंड स्टार सफायर, सफायर रूबी, टोपाज अमिनाल्ड, प्लैटिनियम गोल्ड, सिल्वर, ब्रोंज हर एक वो व्यक्ति जो एसलिपियस को जानता है यहां तक पहुचाने में उन सब का योगदान है दोस्तों, उन सब का योगदान छे साल बे मिसाल कर दिया तुमने कमाल मच गया डारेक्ट सेलिंग में धमाल लोगों के हाथ में पकड़ा दिया आसू पोचने के लिए रुमाल देखिए मैंने ऐसे बोला था सेकंड शो में, मुझे थोड़ी पता था मैं कोई भगवान तो हूँ नहीं अच्छा वो बोला भी जोश जोश में था मुझे नहीं पता लाइव होते कैसे मैं सीधी बात बता हूँ मैं तो टेक्निकली बड़ा फेलियर आदमी हूँ बस वो तो मेरे जोश जोश में दूसरी साल का सो चल रहा था ताल को टरह में बहागी अवाज अंदर से मैंने बोल दिया एक दून ऐसा होगा पिक्चर होल बूक होंगे हजार होटल बूक होंगे दिल्ली में सोच लेगा लोग लाइव देख रहे होंगे देख रहे हैं भाई इसलिए कहता हूँ सच्ची नियत से नेक नियत से इमांदारी से सच्चाई से बिना लोगों को ठगे बिना बेवकूप बनाए अगर यहां से कोई अवाज दी जाएगी तो वहाँ पर उसकी सुनवाई ज़रूर होगे हंड्रेट पर्शेंट परमात्मा वो सारी चीज़े करता है अब परमात्मा को कंपनी बढ़ानी थी यह लाइव सो करान था करोना बाबा ही भेज दिये मैंने खूब समझाया बिरोजगार लोगों को भाई रोजगार डिरेक सेलिंग में मिलता है बहला रहने तो डिरेक सेलिंग भाई बिमार आत्मी को समझाया अब करोना बाबा ने समझाया तो समझाया अब करोना बाबा बोला कि आईरवेद यूज करोगे तो करोना से बचोगे और बिरोजगार को बोला डिरेक सेलिंग करोगे तो सपने पूरे करोगे कभी रोजगार ढूनने की जोर्त नहीं पड़ेगी दोस्तों बहुत ग्रोथ आई ये डारेक्ट सेलिंग इंड़स्ट्री में पिछले 6 महिने में मैं यह नहीं कहता है हमारी कंपनी में तकरीबन लोग जानने लगें समझने लगें अब यहां प्रोफेशनल्स लोग आ रहे हैं मेरा बेटा आमेटे युनिवरस्टी में लेल भी पुला दूसरी कंपनी में कर रहे हैं तो यह ट्रेंड आ गया है लोग समझने लगें आप लोग भी समझो कि यह इंड़स्ट्री बहुत बड़ी होने वाली है यह वो इंड़स्ट्री है जिसने इस पैनेड़ामिक माहोल में वो करके दिखाया जहां पर लोग एक एक ही वाले गाड़ियां खरीद रहे थे यह डायरिक्सरीलिंगे टागत scraps करें की तो मजार है है मैं मैं यह कहना चाहूंगा यह साल जो हुए ना जब एक बैस्में बैटिंग करता तो जब तक छखका नहीं लगता है तब तो कि डरता है रुभी तो दो रन तीन रन लेलेके धीरे-धीरे टाइम निकालता है पर एक बार छक्का लग जाता है तो दिल खुल जाता है अब तैयार हो जाओ छक्के पर छक्के अठ्टे पर अठ्टे दस्य पर दस्य बारे पर बारे लगेंगे यहां तक पहुचना मुछकिल तहां इस से आगे पहुचना असान है कुमार्य विश्भास जी मेरे कान में वह ले तरी कमपणी की पोटेसION मुझे एक लाग कोड़ की लग लग रही है एक लाग कोड़ की कि डारेक्ट सेलिंग करने वाले भी एक लाग क्रोड की कंपनी बन सकती है और उसमें काम करने वाले सो सो कोरण हजार हजार क्रोड के लीडर बन सकते हैं यह बात मैं हिंदुस्तान के हर परतिश्ची दाज में बुलवाना चाहता हूं जिसमें आज एक वेक्ति भोलके गया है लेकिन तकलीफ सिरफ जब होती है जब यहां लोग आके फेलियर हो जाते हैं जब बहुत तकलीफ होती है फेलियर होने के बहुत सारे कारण है हम स्टेज के माध्यम से मैं सारे नहीं बता सकता आपको क्योंकि failure होता कौन है direct selling करता कौन है जिसको रियल जरूत है ऐसली पर जोइन कौन करता है जिसको need है जिसके परिवार में जरूत है जिसके सपने है जिसके घर में तकलीफ है प्रॉब्लम है ऐसे middle class lower middle class ऐसे लोग इस इंडिस्ट्री में आते हैं और जब वो लोग फेल हो जाते हैं तो मेरे दिल पर बहुत लगता है मेरे एकदम से मैं कह रहा हूं मैं blender stress में आता हूं कि यार अगर अमानी का बेटा आके यहां फेल हो जाए किसी करोणपती का बेटा आके फेल हो जाए समझ में आता है पर एक गरीब किसान का बेटा आके यहां फेल हो जाए समझ में नहीं आता क्योंकि उसके पास दुनिया में दूसरा कोई रास्ता नहीं काम्याब होने का एक रास्ता जो दिल पे लगता है क्योंकि मुझे पता है कि हमें और आपको हम मिडिल क्लास लोगें इस इंड्रस्ट्री के सिवा हमारी पहचान हमारा सम्मान हमारा मान हमें पैसा कोई नहीं कमबा सकते तो मैं यहां दिल्ली से जितने भी लोग लाइब देख रहे हैं सुन रहे हैं उनको चरवेक बात कहना चाहूंगा मेरे दोस्त बहुत मुश्किल से मिलती है यह इंड्रस्ट्री बहुत किस्मत वालों को मिलती है इंड्रस्ट्री हम कोई बीटेक, एमटेक, IPSIS नहीं है मेरे भाई हम मिडल क्लास लोग हैं लोगर मिडल क्लास लोग हैं गरीबों के बच्चे हम हमने सबर साइकल पे जिया है हमने नॉर्मल स्कूल में पढ़ाई की हमने नॉर्मल जिन्द की जिये अगर हमें यह धंदा मिल गया तो पीछे मत हटना डटे रहना, मैदान मत छोड़ना, चार साल अपने अपलाईन का हाथ पकड़ लेना, सोटकट में बताता हूँ, जो सिखाता है सीखना, जो समझाता है समझना, खुद को जीरो समझना, अपलाईन को हीरो समझना, मैं लिक के दे सकता हूँ, जिस गरीब आद मिने हाथ, ऐसल बाब की उलाद नहीं, और मैंने ये कमपनी दिमाग से नहीं बनाई कि और नहीं मेरा दिमाग चलता, मैंने जितनी बाते बोले दिल से बोलिये जो सारी सच होती है, दिमाग नहीं लगाया व्याहि 7 uk मैं कम्पनी नहीं समझता इसे पूजा करता हूम इसकी, अब साला हमारे इतना बड़ा शोता हराम जादे कुत्ते जो भार मेटे हाय मार रहे एकल से मुझे बुखार हुआ जुखाम हुआ खासी हुई रसुमे मेरी उंगली पिछ गई मतलब पूरी कोशिच कर ली कि आदमी शो में आ जाए तुम्हारा फूपा फिर भी आया जितनी हाय लगानी ये लगाओ जितनी हाय लगानी ये लगाओ सालों दुनिया जीत के दिखाऊंगा वल्ड की लंबर वन कंपनी ना बना दी मुट की लंबर वन कंपनी बना दी वल्ड की लंबर वन कंपनी मेरा बाप कि वर्ल्ड की नंबर वन है हैं वे के मालिक को सुनना है वो सुनने हर्बर लाइफ के मालिक को सुनना है सुनने कि साले छक्का बस इसका इंतिजारता बेटिंग चालू हो चुकी है कि मुझे नहीं आता है लोगों का यूज करना करवा हूं कालियां तक दे दे तौम ले लीडर को लेकिन कोई पुरा नहीं मानता और साले उल्टा के बोलते सर्दी बड़ा मजा है आस्तु हिंदूस्तान का पहला एसा एमडी हो कि लीडरों को गाली देता हो फिर बोलते है सर बहुत दिन होगे गाली दूना या विनास कला के बोलता है मेरे को सर इस शो को कैसे करूं मैं बोला आपने गालिया नहीं बगी गाली बगोगी तो अच्छा शो कर दूंगा जमाल से कड़वाओं लेकिन यहां से कभी नहीं सोचा किसी का नुक्सान कर दूं प्रोडेट का रेट फाल तुमें बढ़ा दूं प्लान में कुछ चेंज कर दूं लोगों का खा जाओं लोगों का हाजम कर जाओं लोगों के पैसे पी जाओं कभी नहीं सोचा है हमेसा यह सोचा मैं जादे किसे दे सकत हूं मैं और जादे क्या कर सकता हूं अभी पहला चेक नहीं आता था बिना के वैसे के मैंने सोचा है पहला चेक जाना चाहिए एक नया बच्छा को पहला चेक ओनलाइन के वैसी बाजाना चाहिए फिजिकल के वैसी आये चाहिए क्योंकि उसका कॉंफिडेंस होता है उसका पह 22 गंटे ऐगिरी करते हैं दिमाग लगाते यպतें पीधर से लिग नीकाल ले खुन कुछ ले इनका कूरें इने इसे काम कर आले अपना मुनाफ हाध सूके बड़ MD किसे सोच असने फेप्ट कम्पनि के बारे में लोगों के बारे में एक एक साप्पल टोइट आमें आप तू जहाज लेजा लाला क्यों कि किसी को समझ नहीं आए इंडरस्ट्री क्या है मैं भी लालची था जूट नहीं बोलता है मैं भी इस कम्पनी को खोला पैसे कमाने के लिए था मिरे से जूट नहीं बोला जाता यह सचा ही है लेकिन जब मेरी इस कम्पनी में सबर बढ़ता रहा आगे में बढ़ता रहा लोग काम्याब होते रहे पैर चुना प्यार करना गुरुजी आपके शिंदकी कुनाल गले लाइ लगता है तो रोने लग जाता है कि लोगजी कुछा कुछों तबाएं के लिएं लोगोंगों ने मेरा सोचा मेरा दिमाग तुम पैसा कमाने के लिए नहीं तुम तो लोगों के कमाने के लिए पैदा हुए हो यह सो मुझे आज जी समझ आता है इंडरेस्ट्री में को लोग आते हैं यह कोई मजदूरों की फैक्ट्री थोड़ी है यार कि मेरे पास सो मजदूर है उनको निकाल दिया तो दूसरी फैक्ट्री में नोकरी मिल जाएगी हाँ है ना मिल जाएगी नहीं मिल जाएगी यह पर कौन आता है कोई बीटेग विचारा कोई एंटेग कोई एंबीए कोई में करके पूरी जिंदकी लगा देते बच्चे सुवज शाम तक घूमते हैं उन गरीब बच्चों को देखो जुन्होंने विचारों के आईडी के पैसे बड़ी जिस दिन सीसा बन जाओंगा दुनिया देखेगे हैं कि मुझे समझाते हैं पहले दिन से समझा रहे हैं जब से कंबनी को ली लिक्विटी प्रोडेक्ट मत बेच बरबाद हो जाएगा हो गया है कि ट्रांस्पोर्टेशन महेंगा है मैं रूफेक्शनिंग महेंगी है लिके करता हूं कि स्टाप की तंका भी देता हूं डवलमेंट पुला पागल आदमी एक आईटी पर तीन हजार से नीचे बचे तो क्या बचे यह सोचन लोगों की और यह साले मुझसे कॉंप्टिशन की बात करते हैं मुझसे कॉंप्टिशन करेंगे इनका बाप का बाप भी मु से सा नहीं लगता मैं इतना अपने बचको प्यारा नहीं करता चात्राम अपने एशणीपेस की परिवार को प्यार करता हूं मैंने जे और इस आँलेन मुझ मोझे कल ता दू जुखाम ता दूर दूर तक खासितः कल दो फैर चालो रूँ से पता नहीं कहा मंतर पढ़े है कुमार विस्वास जी आए बता रहे हैं मुझे भाई संजीव तेरी कंपनी का नाम आते हैं धै मेल इतनी मेल आ गई कुमार विस्वास जी खुद बता के अभी आप यूथ आई कोनों आपके 2.5 क्रोण फोलोर हैं आपको इन कम्नियों के प्रोग्राम में नहीं जाना चीए बोला मैंने गई भाई संजीव जिसके शत्रू जादा है इसका मतलब आदमी एक नंबर है अजय को अगरा तम में आया मैंने देखा रित्री मेल एक आदमी के लिए इसका मतलब को इच्छा काम कर रहा है कि बोलते हैं जिन्दगा बना देंगे जिन्दगा बना देंगे हम आपकी जिन्दगी के साथ हैं मतलब दिमाग लगाए जा रहे हैं अब भाई हमने तो प्लान मनाय था अपने दिमाग से किसी का कोपी किया था क्या पहले को ऐसा प्लान था इस हिंदुस्तान में हम तो प् बाद भी अपने लोगों के साथ हो तुम जीते चीजिन के साथ नहीं हो मैं तो अपने लोगों के साथ मरते दम तक हो अगर वो दुनिया से भी चले जाएंगे तो एक इंसान है जो उनके परिवार का भरन पोशन पालन करेगा क्योंकि मैंने दोलत को कुछ नहीं माना शिरफ है और ना कभी रहेगी है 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 ऐसे होता है अब हम योजना लाए बोला योजना चला दी ऐसली पर हम भी कोपी कर लेते हैं कि कोई फाटर इस दुनिया से चला जाएगा तो यह देगे तो दो एक दो कंपनी का फुद्दूशा डारेक्टर साला च्छै महीने उमर नहीं मै भी टूंगा अब पत्टे अबने घर का अधर वाज़ा दो एक पहले चाले बोट तो टुटा वाज थे पर तो बदली नहीं हुआ यह से करना चीह, इस तरह करते हैं, करो दिल से करो, मैं कहें तो करो मुझे कौफी, करो मुझे कौपी, बनाओ ऐसी अच्छी कंपनियाँ, दो लोगों को चाप विश्य, मैं करूँ, मैं तुमसे कौंपिटिशन भी नहीं करूँगा, तुमारे इचत करूँगा, पर दिल से ब को देखके लेएल पराल याँ कभी कुछ कर रही है प्रोडेक्ट को देखके प्रोडेक्ट लारी है side कि लाला जवाणी हिस इमैंत करने लेते तो एप गुठने तो na किसाने पड़ते बढ़ते बड़ाइब में नेट ट्रक वचाते घूमरें अपना ऐसलिपेस में लोग जा रहे हैं ऐसलिपेस में लोग जा रहे हैं हम गुलाने जाते हैं संजीव कुमार ने आज तक ही भी फोन किसी को किया और मैं आज फिर एक ऐलान करता हूं इस माइक के माध्यम से बच्चों मत पड़ों इन गदों के चक्कर में कोई नहीं है हमारे टक्कर में हता कि आप सब लोग जो भी डैएक सेलिंग कर रहे हैं अगर आप अच्छी इंकम पारें पक्का कॉशे कंपनी में रही है मैं बिल्कूल नहीं चाहूंगा डिस्टब होना ना डिस्टब करना ये मेरी Nीते में नहीं में यह मेरिदियर में एधिक्स है कि तुझे यूज किया जा रहा है और तुझे लगता है कि तेरे सालों निकलने के बाद आज फेलियर मेरे हाथ में तो आफ फेलियर मैं बनाओंगा तुझे अचीवर उन लोगों के लिए मेरा दर्वाजा हमेशा के लिए खुला हुआ है जो कहते हैं डारेक्सेलिंग जैसा इजी काम ही नहीं है प्रोडेक्ट में दम होना चाहिए कंपनियों की यूएस बी होनी चाहिए बोलते हो यह तो छैसाल पुरानी है मेरे पास मैंने आपको भी जलक दिखाई है कि इधर से खरीदा इधर बेचा इधर से खरीदा इधर बेचा इसे डार्ट सेलिंग कहते हैं कि ट्रेडिंग कहते हैं कि ट्रेडिंग कहते हैं इसको इधर से खरीदा इधर बेचा यह डार्ट सेलिंग कहते हैं यह ट्रेडिंग होती है डार में जाए तो लोग बोले कि मज़ा आगया अगर एक डारेक्ट सेलर को एक कंजुमर बोलेगा तेरे प्रोडेक्ट लेके मज़ा आगया पैसे नहीं सस्ता महेंगा यह सब अकडम तकडम यह जितने भी बजार में बैठें इस सिर्फ आदमी का दिमाग गुमाने का केल कर रहें अंडेस्टेंड पैसे बैसे नहीं देखता कोई ड्राइब्ला पैसे से देखेगा हां जिसको बच्चा नहीं कुए..? पैसे कॉई नहीं देखता रिजल्ट देखता है यही कहना चाहता होować फोट फसे की डीट उसेलिंग होती है कि जिसको मैंने प्रोडेक्ट दिया ना वो डारेक्ट सेलर ना बने पर मेरा प्रोडेक्ट दस घर में देके आए मुझा आगया वह स्लीपेस के प्रोडेक्टों में यह ओते ही थिकल रियर डारेक्ट सेलिंग इधर से लिया किसी सरफ ले रहा है किसी से साबूल ले रहा है किसी से चड़ी ले रहा है किसी से बन्याल ले रहा है उल्लू के बत्ठे साlor कर बोल सेब्स डरेक्स रिकर रहे हैं services यह रिक्ष ऑज है कि यह चैनल एंग है या यह यह जो geen कू पनाना होता है क्रेंच करना नहों का है कि नियुक्त मोट टैस्ष गरकर दिखाओं अभी मैंने वाई अब ह具्थ गाया जिती महएने थीन महएने किंती कर लेना आज से तीन महिने जो प्रोडेक्ट तुम यूज कर रहे हो ना और यूज करा रहे हो तीन महिने टेस्ट उपर नीचे हो सकता है यह मैं सोचना पुराना टेस्ट नहीं मिल रहा हूँ तीन महीने, चैलेज, इस्टेस से कह रहा हूँ, इस्टेस से तीन महीने, डबल रिजल्ट नहीं बढ़ा दिये, डबल नहीं कर दिये तो मेरा नाम संजीव कुमार नहीं, डबल रिजल्ट नहीं कर दिये मेरा नाम संजीव कुमार नहीं, डबल रिजल्ट डबल करूंगा, लो कि अपना अपना इस्टाइल काम करने का अपना इस्टाइल तो यही है ठोक के कहते हैं ठोक के करते हैं आज तक ना पीचे अटे ना कि भी फीचे अटेंगे कोन अप्डी लगाता है सरह पैशा कमाघे मैंनुं फ्रेक्सिंग प्रंटों में चाले डरे रहते हैं कल कमपनी बंद हो गयाइट शिकायट हो गया तो केस हो गया तो फ़लाना हो गया तो ढिमका हो गया इटेटे की उलाथ साले और तो मैंने डरता भाई कुछी भी हो जाइए पूरा चाहिए मैंने जनता कमा रखيرة है अगर मैंने गलत नहीं किया होगा मेरी जनता रूड़ो पर होगी मुझे पता है आगर मैंने गलत नहीं किया होगा तो हमने लोग कमाए है लोकों के यूज नहीं किया हम ने कि मुझे नीडर लगता है जितना आता है सारा लगा देता हूं 30 क्रोण का यह प्लांट तैयार हो रहा है फिर फूड सब्लिमेंट का प्लांट तैयार हो रहा है कि अरे दो फ्यक्टरी तो बना ली दो और बना रहा है और चार बनाऊंगा पूछ पाड़लो मेरी अ कर दो यह उनिक सेलिंग पॉइंट होगा आपारी कंपनी का आज बता देता हो तुम्हें बार का प्रोडेक्ट नहीं लेंगे 99 परसेंट एक परसेंट कोई प्रोड़क्ट हो सकता है 99 परसेंट मैं बोल रहा हूं ऑप अपको फेक्टर लगेगी अपनी टोलेट्री लगेगी अपनी लोग वह लाओँ हूं हम это लेकिन किसांड फसल में डालेगा ना तो तुम्हें दूआ देगा और व्रुषट्री होगी अपनी हर एक फैक्ट्री अपनी होगी जितने प्रोडेक्ट अपन बेचेगे सब अपन मनाएंगे सारा पैसा है ऐसे माल लगा दूँगा नहीं चाहिए एक भी पैसा आदमी खाली आता आता है खाली आत जाता है नाम लेके जाता है शंजी उकुमार का एक ही सपना है कि क्वांटिटी पे क्या करना कई बार लीडर आगे बोलते सर यह ले आओ अरे भाई में लेकर तो चपन सो प्रोडेक्ट ले आओ रोज कोई आजाता है यह बेचलो यह बेचलो नहीं बेचना किसी का प्रोडेक्ट मुझे नहीं पता वो क्या डालता है क्या नहीं डालता क्य सही है क्या गलत है आज हमारा रो मेटल स्टोर आपने देखा जाके घूम के आओ जाए पर विजिट करके आओ जो भी बड़े लीडर नहीं देख को हम कैसे चीजे बनाते हैं कि मैंने खाला एकिसी को नोकरी पे रखा आयर्मितिक फैक्ट्री में सेंटिस्ट को तो मैंने इस अधिए को सब्सक्राइब किसी कर दोए से डालते नहीं देखा मैंने का बाबा केसर से उपर भी अगर कुछ होता हम वो भी डालते लेकिन हम अपने प्रोडेक्ट के साथ और अपने लोगों के साथ कभी कॉंप्रोमाइज नहीं करेंगे कि सारा सिस्टम तैयार हो रहा है एक्सपोर्ट यूनिट बन रही एक तरह की बेचेंगे बार भी बेचेंगे गोरे लोग इंतजार करें गोरी मेडम कहां गई गोला ने गोरी गोरी मेडम वो कहां गई कि अरे हमें देशी नहीं विदेशी चीए कि अ कि बोलाओ ने कि भूली देती रहेंगी या कभी इसे पूछो तो सी आरवेदा जानती जानते हैं आज ही किलियर हो जाएगा विकेगा नहीं विकेगा जैसे वह ना चपन नहीं थी तो किलियर हो गया जूते भिकेगे तो इनसे पूछ गई गई अपना खोगी न तो आईडी लगा देता है अभी तो इनसे फूली ले रहे हैं ना थोड़े साल और तो मुझे क्योंकि जब भार जाएंगे ना तो मेरी जो नीती भार जाने की है वो नहीं है जो कंपनिया करती लंदन में कमणी रेइस्टेट करा के साटिपिकेट डाल दो पंगलादेश में रेइस्टेट करा के साट कर्टिपिकेट डाल दो वर्चल ओफिस ले लो यह इंडिस्ट्री साली चोरों की है कि मैं सही बता रहा हूं बही मानों की है हर टाइम दिमाग लगाते रहते हैं लोगों को बेपकू बना दो बस हमारा ऐसा नहीं होगा हम जब जाएंगे तो उन प्रोडेक्टों के साथ उ उन वेल्यूस के साथ और प्रिंसिपल के साथ जाएंगे मेरा सपना है कि मेरी कंपनी यूएस से में भी चले यूएस से गोवर्मेंट भी हमारे प्रोडेक्ट अप्रूफ करे कुछ ऐसा करना है जिसमें दोस्तों समय लगेगा पहले हिंदूस्तान को जीतेंगे फिर दुन दुबारा खाना मिल जाएगा लेकिन जो जिन्द की हां मिलती है न एक बार यह जिन्द की जीत लो पता नहीं कैसा कैसा खाना लोग परोश के देंगे तुमारे को कैसी जिंद की तुमारी होगी दोस्तों वो कह रहेते हैं न सीव कुमार जी कह रहेते हैं सेक्रिफाइज हा त्याग करना पड़ता है बड़ा आदमी बनना तो त्याग करना पड़ता है जो फिरेगा वो चरेगा जो फिरेगा वो चरेगा और जो घर छोड़ेगा वो रिकॉर्ड तोड़ेगा त्यार हो कि अच्छा वाकिय में आपको लगता है कि हम लोग बिजनिसमेंट टाइब लोग है कि दिल से बताओ लगता है अपना तबसा नहीं लगता है अपनी कंपनी नहीं लगती मैं हमेशा कहता हूं लोगों की कंपनी होती है मेरे दोस्त यह कोई फैक्टरी नहीं है कि सो मजदूर आपने संमान बनाया आपने पहचान बनाई है आपने मेरे लिए सर्वो परी मेरी दोलत मेरा परिवार मेरा पैसा नहीं आपका परिवार आपकी दोलत और आप हो और रहो गे ता उमर रहोगे